हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो आप लोग के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि आज मैं आप लोग के साथ सीधे पल्लू की सारी ड्रेपिंग लेके आ गई हूँ। करवा चौथ आने वाली है और सभी महिलाएँ चाहती है कि हम सीधे पल्ले की साड़ी पहने और एक अलग सा लुक क्रिएट करें। अगर आपको सीधे पल्लू की साड़ी पहनना नहीं आता है तो ये वीडियो आपके लिए तो वीडियो में बने रहिए और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। सो गाइज़ यहाँ पे देख सकते हैं मैंने ले ली है साड़ी जो कि ऑरेंज कलर में है। यहाँ पे इसमें ना बहुत सुंदर सा वर्क किया गया है, थ्रेड वर्क किया गया है, साथ में स्टोन वर्क भी है और इसमें जरी का वर्क भी किया गया। बहुत ही प्यारा सा साड़ी है, ऑरेंज कलर में है। तो चलिए मैं आप लोगों को बताती हूँ कि कैसे ड्रेपिंग करना है। यहाँ पेटीकोट और ब्लाउज मैंने पहन लिया है। बैकग्राउंड में नॉइज हो रही होगी तो प्लीज आप लोग इसको थोड़ा माइंड मत करिएगा, आप लोग बस वीडियो देखिए और वीडियो को एंजॉय करिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं साड़ी का जो एंड पार्ट है उसको मैंने ले लिया है। जैसे नॉर्मली सभी साड़ी में हम लोग साड़ी ड्रेपिंग करते हैं उस तरीके से ही आपको करना है। एंड पार्ट को लेके पूरा अपने वेस्ट के अराउंड इसको टक कर लेना है अच्छे से। तो जो बेसिक जो होता है वो चीज मैंने कर लिया है। यहाँ पे अपने साड़ी को टक कर लिया है। आप देख सकते हैं साड़ी को टक करने के बाद अच्छे से हमें थोड़ा सेट कर लेना है। सेट करने के बाद यहाँ पे अब मैं ले रही हूँ साड़ी का जो पल्लू वाला पार्ट होता है ना उसको ले लेना है और इसको मैं रफली ही प्लेट्स बना लूंगी। कोई भी फेस्टिवल जब होता है और हम सीधे पल्ले की साड़ी जब पहनते हैं ना तो बहुत ही अच्छा सा लुक आपको मिलता है और एक अलग सा लुक देखने को मिलता है। यहाँ पे देख सकते हैं मैंने रफली प्लेट्स बना लिया है और अब मैं इसको घुमाते हुए अपने राइट शोल्डर पे रखूंगी। ऐसे जब हम उल्टे पल्ले की साड़ी पहनते हैं तो लेफ्ट शोल्डर पे रखते हैं, लेकिन इस टाइम हमें सीधे पल्ले की साड़ी में राइट शोल्डर पे रखना है। यहाँ पे राइट शोल्डर पे मैंने रख लिया है और अब हम आपका लेंथ चेक कर लेना है कि आपको कितना रखना है। आप चाहे तो थोड़ा सा लंबा भी रख सकते हैं या तो आप शॉर्ट भी रख सकते हैं, ये आपके ऊपर टोटली डिपेंड करता है कि आपको कितना रखना है। यहाँ पे देख सकते हैं इस साइड से मैं थोड़ा सा पार्ट को पहले ना टक कर लूंगी अपने वेस्ट में और टक करने के बाद जितने भी जो फैब्रिक बचेंगी साड़ी के बीच में उससे हमें प्लेट्स बनानी है। तो यहाँ पे मैंने टक कर लिया है। अब देख सकते हैं इतनी सारी फैब्रिक बची हुई है। तो अब इन सभी से मैं बनाने वाली हूँ अपने साड़ी के प्लेट्स। तो साड़ी का प्लेट्स जैसे नॉर्मली साड़ी में हम लोग प्लेट्स बनाते हैं ना, वैसे ही आपको प्लेट्स बना लेनी है। देख सकते हैं इस तरीके से, या आप जिस तरीके से बनाते हो वैसे ही आप बना सकते हो। जैसे कि अभी करवा चौथ आने वाली है और करवा चौथ में अगर आप सीधे पल्ले की साड़ी पहनते हो ना तो बहुत ही सुंदर सा लुक आता है। और अब बहुत जल्द अब छठ पूजा भी आने वाला है, तो छठ पूजा में भी आप सीधे पल्लों की साड़ी पहन सकते हैं। बहुत ही प्यारा सा खूबसूरत सा लुक आता है। यहाँ पे प्लीट्स मैंने बना लिया था। अब देख सकते हैं सबको मैं अरेंज कर रही हूँ। तो अरेंज अच्छे से आपको कर लेना है ताकि आपका प्लीट्स ऊपर नीचे ना रहे। यहाँ पे मैं अरेंज करने के बाद ऊपर में एक सेफ्टी पिन लगा लूँ जिससे कि मेरा प्लीट्स है ना वो टस से मस ना हो और एक ही बराबर रहे।
तो
फ्रेंड्स अगर आप बिगिनर्स हो ना तो आप पिन एक पिन का एक गुच्छा जरूर रखो अपने पास में और जितना भी आप चाहो पिन लगा लगा के उसको सिक्योर करते करते आपको साड़ी पहनना है। अगर आप पहनने रेगुलर पहनते हो और आपको हैबिट है तब तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट अगर आप न्यू हो, बिगिनर्स हो तो आप पिन रखो पास में और जिस तरीके से मैं बता रही हूँ उस तरीके से आप पिन लगा लगा के अगर आप साड़ी पहनोगे ना बहुत ही अच्छा लुक आने वाला है, चाहे वो सीधे पल्ले की साड़ी हो या उल्टे पल्ले की साड़ी हो या कोई भी साड़ी हो। तो आप इस तरीके से देख सकते हैं प्लेट को ना झाड़ झाड़ के अच्छे से बराबर करके आपको, अब मैं इस साड़ी को देख सकते हैं टक कर ली हूँ। अब यहाँ पे प्लेट्स को मैं थोड़ा झाड़ लूँगी और इसको एक बराबर करते हुए यहाँ पे सामने में भी एक पिन से इसको सिक्योर कर लूँगी, ताकि जब आप चलते हो या डांस करते हो या कुछ भी करते हो तो आपका यहाँ का प्लेट्स ना इधर उधर बिल्कुल भी नहीं होता है और एक जगह पे ही आ, सेट रहता है। तो यहाँ पे मैंने देख सकते हैं पिन ले लिया है और पिन से अब मैं आ, इन प्लेट्स को सिक्योर कर लूँगी।
बहुत ही इजी और आसान तरीका।
तरीका मैंने आप लोग के साथ शेयर किया है। आई होप आप लोग को वीडियो पसंद आ रही होगी और पसंद आ रही होगी तो जरूर आप लोग लाइक कर दीजिएगा। अगर आप लोगों ने मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है ना तो आप वहाँ पे जाके मुझे फॉलो कर सकते हैं। मैं इंस्टाग्राम आईडी मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है तो आप लोग वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। अब देख सकते हैं प्लेट्स, नीचे का जो प्लेट्स था ना उसको तो मैंने सेट कर लिया। अब मैं ये पल्लू को भी सेट कर लूंगी। तो ध्यान रखिए कि जब भी पल्लू का प्लेट्स आप बनाते हो ना उसको थोड़ा मतलब चौड़ाई उसका कम ही रखे, वो आपको ना अच्छा लुक देता है। अगर आप ज़्यादा ज़्यादा चौड़े रखते हो ना तो एजेड लुक देता है और बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। आपका लुक डिपेंड करता है कि आप कितने अच्छे से पल्लू आ, का जो प्लीट्स होता है ना वो सेट करते हो। अगर अच्छे से आप सेट करके पहनते हो ना तो चाहे साड़ी कैसी भी हो, कम दाम की या ज़्यादा दाम की या अच्छी बुरी जो भी हो, लेकिन आप अच्छे तरीके से जब पहनते हो ना तो वो आपको अच्छा ही लुक प्रोवाइड करता है। और जैसे तैसे पहनने पे आप कितनी भी अच्छी साड़ी पहन लो, कितनी भी महंगी, लेकिन वो आपको लुक बिल्कुल भी अच्छा नहीं देने वाला है। तो यहाँ पे देख सकते हो इस तरीके से मैं प्लीट्स बना रही हूँ और प्लीट्स बना बना के यहाँ से मैं पिन से सिक्योर कर रही हूँ, क्योंकि पिन से सिक्योर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो यहाँ पे मैंने पिन से सिक्योर कर लिया है और इस तरीके से नीचे भी मैं अच्छे से सेट करके और नीचे भी मैं एक पिन से सिक्योर कर लूंगी, ताकि मेरा जो प्लेट है ना इधर से उधर बिल्कुल भी ना हो। और बैकग्राउंड में बहुत ज़्यादा साउंड आ रही होगी तो इन सबको आप लोग इग्नोर कीजिएगा और आप लोग सारी ड्रेपिंग की वीडियो पे ध्यान दीजिएगा गाइस, और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब भी कर सकते हो, बिल्कुल फ्री होता है सब्सक्राइब बटन। तो यहाँ पे देख सकते हैं दूसरा भी पिन ले लिया। और अगर वीडियो में आप लोगों को कोई भी डाउट होता है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो, या तो वीडियो को आप पीछे करके आप देख सकते हो, रिपीट देख सकते हो, ताकि आपको समझ में आ जाए। क्योंकि अगर आप बिगिनर्स हो तो एक बार में आपको समझ में आना थोड़ा मुश्किल हो सकता है, तो आप वीडियो को बार बार रिपीट करके आप देख सकते हो। यहाँ पे देख सकते हैं मैंने कंधे पर रख लिया है और अब मुझे जितना लेंथ चाहिए था ना पल्लू का, मैंने उतना रख लिया है। अब मैं पिन लगा लूंगी और पिन ना थोड़ा पीछे के साइड में ही लगाए। मैं हमेशा बोलती हूँ कि आप साड़ी चाहे किसी भी स्टाइल में पहनो, बट साड़ी का जो पिन होता है ना उसको थोड़ा सा बैक साइड से लगा, पिन लगाना चाहिए। अगर आगे के साइड से करते हो ना तो आपका प्लीट्स जो होता है जब घूंघट या कुछ करते हो ना तो ये आगे की तरफ झुक जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं मैंने पिन से सेट कर लिया है अपने पल्ले को।
अब यहाँ पे जो मैंने पिन लगाई है ना, उसको मैं निकाल लूँगी और यहाँ पे मैं सेट करूँगी। तो सीधे में देख सकते हैं, इस तरीके से मैंने जो ये कोना है ना, उसको पकड़ लिया है। यहाँ पे आप चाहे तो उसको पीछे में टक भी कर सकते हो या तो आप इसको पिन से सिक्योर कर सकते हो। यहाँ पे हंस रही थी क्योंकि हस्बैंड जी आ गए थे खाने के लिए, बट उन्होंने देखा कि रेडी हो रहा, बोला ठीक है हम खुद ले रहा। फिर मुझे हँसी आ गई थी उनको देख के, तो बस ऐसे ही। और तो यहाँ पे मैंने देख सकते हैं पिन से सिक्योर कर लिया है। अब सिक्योर करने के बाद ये आगे का जो प्लीट्स है ना, उसको मैं अच्छे से सेट करूँगी। ये वाला जो प्लीट्स होता है ना, इसको आपको अच्छे से सेट करोगे तभी आपका लुक जो होता है ना वो अच्छा सा आता है। तो इस तरीके से देख सकते हैं आगे के साइड से बॉर्डर को निकालते हुए, और बॉर्डर ढकना नहीं चाहिए, नहीं तो आपका बॉर्डर मतलब अच्छा लुक नहीं आता है साड़ी का। तो यहाँ पे मैंने सेट कर लिया है और अंदर के साइड से मैं पिन को अच्छे से कर लूंगी, आ, मतलब लगा लूंगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं पिन से मैंने साड़ी को सिक्योर कर लिया है, आ, पल्लू वगैरह को, और यहाँ पे जो भी है उसको टाइटली मैंने टक कर लिया है। तो यहाँ पे साड़ी ड्रैपिंग मेरा कंप्लीट हो चुका है। और आप पीछे के साइड थोड़ा लंबा ही रखना पल्लू, ताकि आप घूंघट अगर लेते हो तो आपको आसानी से ले सकते हो। यहाँ पे मेरा थोड़ा सा छोटा पड़ गया था, लेकिन बाद में मैंने इसको थोड़ा सा प्लेट्स में से खींच लिया था, मतलब नीचे के प्लेट्स में से, तो हो गया था कि मैं पल्लू ले सकती थी। तो इस तरीके से आप सीधे पल्ले की साड़ी ड्रैप कर सकते हो, बहुत ही प्यारा सा लुक आता है। और साथ में आप चाहो तो एक कमरबंद भी पहन सकते हो, जिससे कि आपका साड़ी का लुक और ज्यादा अच्छा आ जाएगा। तो I hope आप लोग को ये वाली वीडियो सीधे पल्ले की साड़ी ड्रेपिंग आप लोग को अच्छी लगी होगी। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और और भी वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल पे मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। इस वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, tata, take care. कैसा लग रहा है मेरा साड़ी ड्रेपिंग आप लोग कमेंट करके जरूर बताना।